प्रोटोन थेरेपी या proton beam radiotherapy एक नई कैंसर ट्रीटमेंट टेक्नोलॉजी है जो अराउंड 2 से 2.5 साल पहले हमारी कंट्री में आई है और हेवीली इस थेरेपी का मार्केटिंग किया जाता है। कॉमनली टीवी पे, रेडियो पे या इंटरनेट पे इस थेरेपी की एड देखी जाती है और कैंसर पेशेंट इस महंगे इलाज के बारे में बहुत क्यूरियस है और इसके बारे में बहुत सारे सवाल हमसे पूछते हैं, जिनमें से मेन क्वेश्चन ये होता है कि क्या मेरे कैंसर में थेरेपी का कुछ फायदा है या नहीं है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इस कॉस्टली पर ब्रांड न्यू थेरेपी के बारे में हम बहुत सारी चीजें डिस्कस करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है doctor Vineet Govinda Gupta, MBBS MD and DM from AIIMS New Delhi और मैं दिल्ली में स्थित एक मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट यानी कि कैंसर विशेषज्ञ हूँ। तो दोस्तों, proton beam थेरेपी के बारे में आज आपके हम सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको देंगे, जैसे कि proton beam radiotherapy क्या होती है या proton beam थेरेपी क्या होती है, proton beam थेरेपी के फायदे क्या है, proton beam थेरेपी का cost क्या है यानी कितना खर्चा लगता है इस थेरेपी को कराने में, proton beam थेरेपी क्या नहीं कर सकती है यानी कि proton beam थेरेपी किन चीजों के लिए नहीं इस्तेमाल होती है, proton beam थेरेपी क्या कर सकती है यानी किस तरह के पेशेंट्स को actually proton beam therapy undergo करनी चाहिए और उसका फायदा है, proton beam थेरेपी इंडिया में कहाँ अवेलेबल है और कहाँ अवेलेबल होने वाली है, और फाइनली क्या मुझे as a cancer patient proton beam therapy लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो दोस्तों, आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर एक एक करके देंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि proton beam क्या होती है यानी प्रोटोन थेरेपी क्या होती है। तो दोस्तों, proton beam एक तरह की radiotherapy होती है जिसमें कई सारी रिफाइनमेंट्स होती है। तो पहले हम समझाते हैं कि radiotherapy क्या होती है। तो दोस्तों, कैंसर को ट्रीट करने की मेन पद्धतियों में से एक को हम रेडिएशन थेरेपी या radiotherapy बोलते हैं, जिसमें इनविजिबल हाई एनर्जी की beam एक मशीन हमारी बॉडी में शूट करती है जिससे कि हम ट्यूमर को बर्न करके खत्म कर सकते हैं और इसी टेक्नोलॉजी को हम radiotherapy बोलते हैं। और इंटरेस्टिंग चीज ये है कि radiotherapy 100 साल से भी पुरानी टेक्नोलॉजी है। radiotherapy कैंसर का सबसे बड़ा और सबसे पहला टेक्नोलॉजी था जो सर्जरी के बाद वर्ल्ड में डिस्कवर हुआ था। और ऑफकोर्स आज की दुनिया में उसके बियॉन्ड कई सारी और थेरेपीज है, जैसे कि टारगेटेड थेरेपी, इम्यूनोथेरेपी, कीमोथेरेपी इत्यादि। तो दोस्तों, proton beam थेरेपी एक radiotherapy का रिफाइनमेंट है। नॉर्मली क्या देखा जाता है कि सपोज हमें बॉडी के किसी ट्यूमर को रेडिएशन से बर्न करना है तो रेडिएशन की जो beam होती है वो जब उस ट्यूमर तक पहुंचती है तो रास्ते में जो नॉर्मल टिश्यू है उनको भी बर्न करती हुई जाती है। और वेरियस टेक्नोलॉजी है जिससे उस beam को पेशेंट के चारों तरफ से ट्यूमर की तरफ फेंका जाता है ताकि नॉर्मल टिश्यू का डैमेज कम हो। तो proton beam थेरेपी में क्या होता है कि instead of a energy beam, एक प्रोटॉन यानी कि एक जो रेडियो एक्टिव एक फंडामेंटल पार्टिकल होता है उसको प्रोटॉन पार्टिकल बोलता है, उस पार्टिकल से ट्यूमर को अटैक किया जाता है। और प्रोटॉन पार्टिकल को जब मशीन से शूट किया जाता है तो उसकी एक स्पेशल प्रॉपर्टी होती है कि उसकी एनर्जी को हम इस तरह सेट कर सकते हैं कि वो रास्ते में जो नॉर्मल टिश्यू है उसको बिल्कुल भी बर्न ना करे और सिर्फ जाके ट्यूमर को बर्न करे।
तो proton beam radiotherapy एक स्पेशल तरह की radiotherapy है जिसमें ट्यूमर और मशीन के बीच के जो नॉर्मल टिश्यूज है उनको डैमेज को हम मिनिमाइज कर सकते हैं, जिससे कि नेट रिजल्ट ये है कि ट्यूमर को हम डोज अच्छा दे सकते हैं और नॉर्मल टिश्यू को डोज कम से कम दे सकते हैं। तो that leads us to our next question की इस थेरेपी के बेनिफिट्स क्या है। तो दोस्तों, इस थेरेपी का मेन बेनिफिट ये है कि proton beam therapy radiotherapy का एक ऐसा तरीका है जिसमें नॉर्मल टिश्यूज को जो क्रॉस एक्सपोजर होता है रेडिएशन का, यानी नॉर्मल टिश्यूज को जो डैमेज होता है रेडिएशन का, वो हम मिनिमाइज कर सकते हैं, जिसके दो मेन इफेक्ट होते हैं। एक, हम ट्यूमर को बहुत हाई डोज ऑफ रेडिएशन दे सकते हैं जो कि दूसरी टेक्नोलॉजी से कई बार हम नहीं दे सकते क्योंकि आसपास का नॉर्मल टिश्यू उस डोज को टॉलरेट नहीं कर सकता। और दूसरा ये है कि नॉर्मल टिश्यू डैमेज को मिनिमाइज कर सकते हैं ताकि पेशेंट को साइड इफेक्ट्स कम से कम हो। तो ये एक बहुत ही मॉडर्न और एफिशिएंट तरीका है radiotherapy देने का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो ऑब्वियसली आता है वो ये आता है कि इस थेरेपी का cost क्या है। तो दोस्तों, proton beam थेरेपी का मेन डिसएडवांटेज है उसका हाई cost, क्योंकि ये बहुत ही एक्सपेंसिव थेरेपी है। और इसका रीजन ये है कि proton beam थेरेपी लगाना एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड और महंगा प्रोसेस है। इसके लिए बहुत सारा लैंड चाहिए होता है, बहुत सारी जमीन चाहिए होती है, बहुत ही एक्सपेंसिव कंपोनेंट्स आते हैं और मशीन बहुत कॉस्टली है जो कि पूरी तरह से इम्पोर्ट करनी पड़ती है। और एक proton beam थेरेपी की फैसिलिटी लगाना एक नॉन प्रोटॉन थेरेपी से लगाने से कंपेयर्ड ऑलमोस्ट 100 गुना ज्यादा एक्सपेंसिव होता है। इसलिए थेरेपी भी बहुत कॉस्टली होती है और इंडिया में एट this point इस थेरेपी का cost अराउंड 25 लाख है। तो ये एक बहुत ही एक्सपेंसिव थेरेपी है, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जब कोई पेशेंट ये थेरेपी ले तो उन्हें क्लैरिटी हो कि एक्चुअली इस थेरेपी से उनको कोई फायदा है या नहीं है। तो let's discuss कि proton beam थेरेपी क्या नहीं कर सकती, इससे पहले कि हम डिस्कस करें कि proton beam को कहाँ यूज करना चाहिए। तो दोस्तों, बहुत कॉमन क्वेश्चन जो पेशेंट हमसे पूछते हैं कि मैं proton कराऊं या नहीं कराऊं, वो क्वेश्चन हमें स्टेज 4 कैंसर पेशेंट से आते हैं। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट चीज जो मैं स्ट्रेस करना चाहता हूँ वो ये है कि मेजोरिटी ऑफ पेशेंट में proton beam therapy stage 4 cancer को ठीक नहीं कर सकती। तो स्टेज 4 कैंसर को ठीक करने की अन्य टेक्नोलॉजीज है जो कि हमारे चैनल पर फ्रीक्वेंटली डिस्कस होती है, पर proton beam उन थेरेपीज में से एक नहीं है। इसका रीजन ये है कि रेडिएशन चाहे वो proton हो या नॉन प्रोटॉन हो, ये बाय डेफिनेशन एक लोकल थेरेपी है, यानी कि बॉडी में कहीं पर ट्यूमर सपोज एक जगह पे है तो आप उसी को रेडिएट कर सकते हो, परंतु जो कैंसर बॉडी में मल्टीपल स्पॉट पे फैला हुआ है वो एक सिस्टमिक प्रॉब्लम है जो कि पूरी बॉडी में फैली हुई प्रॉब्लम है। तो ऐसे कोई भी लोकल थेरेपी एक सिस्टमिक प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकती, इसलिए मेजोरिटी ऑफ केसेस में proton beam therapy stage 4 cancer को ट्रीट या cure नहीं कर सकती और इसका मेन जो फंक्शन है वो नॉर्मल radiotherapy भी कर सकती है, इसमें कोई स्पेशली proton beam थेरेपी की जरूरत नहीं पड़ती।
Number 2, proton beam therapy usually ऐसे किसी कैंसर को cure नहीं कर सकती जो नॉर्मल रेडिएशन से cure नहीं हो सके, क्योंकि proton beam थेरेपी और नॉर्मल radiotherapy में जो डोज का डिफरेंस है वो बहुत कम है। ऐसा नहीं है कि आप proton beam थेरेपी से नॉर्मल radiotherapy से 3 गुना या 4 गुना डोज दे सकते हो। तो जनरली जो ट्यूमर्स को आप रेडिएशन से खत्म नहीं कर सकते उनमें ऐसा कम ही कॉमन है कि वो proton beam थेरेपी देके आप उनको खत्म कर दोगे। एज ऑफ now कोई ऐसा डेटा नहीं है कि जो ट्यूमर नॉर्मल रेडिएशन से खत्म नहीं हो सकता proton रेडिएशन से खत्म हो जाएगा। नंबर 3 पॉइंट ये है कि proton beam थेरेपी को कॉमनली प्रोस्टेट कैंसर के लिए मार्केट किया जाता है। तो एज ऑफ टुडे ऐसा कोई डेटा नहीं है या कोई प्रूफ नहीं है कि proton beam थेरेपी से प्रोस्टेट कैंसर का cure रेट नॉर्मल रेडिएशन से ज्यादा है। इनफैक्ट जो भी लिमिटेड स्टडीज अवेलेबल है उनसे ये अपेरेंट है कि दोनों रेडिएशन के टाइप में cure रेट लगभग इक्वल है। और एज ऑफ टुडे ऐसा कोई भी साइंटिफिक पब्लिकेशन या डेटा नहीं है जो कुछ कहता है कि आप किसी कैंसर का cure रेट बढ़ा सकते हो उस पेशेंट को proton beam थेरेपी देके। तो ये इस पार्ट से मैं आपको क्लैरिफाई करना चाहता हूँ कि proton beam थेरेपी की बहुत सारी लिमिटेशंस है और प्रैक्टिकली स्पीकिंग ये एक ऐसी थेरेपी नहीं है जो ब्लाइंडली हम पेशेंट को दे के जाओ proton beam करा के आ जाओ कैंसर ठीक हो जाएगा। नॉर्मली इस थेरेपी में ऐसा नहीं होता, परंतु इस थेरेपी के बहुत सारे फायदे हैं जो हम पर्टिकुलर पेशेंट्स में यूज करते हैं, हम उन पे भी एक एक करके आते हैं। Number 1, proton beam therapy childhood cancer के लिए बहुत अच्छी थेरेपी है। इसका रीजन ये है कि जो बच्चों के कैंसर होते हैं उनमें रेडिएशन के बहुत सारे लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सपोज मैं बीइंग एन अडल्ट अपने किसी बोनी पॉइंट का रेडिएशन कराता हूँ, यूजुअली इसके बहुत ज्यादा लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट नहीं होंगे, परंतु यदि कोई बच्चा ये सेम चीज कराता है उससे क्या होगा कि उसकी bone का ग्रोथ लाइफ टाइम के लिए इफेक्ट हो सकता है, उसका ग्रोथ में प्रॉब्लम हो सकती है फ्यूचर में, या फिर उसको कोई ऐसा अर्ली जेनेटिक डैमेज हो सकता है जिससे उसको फ्यूचर में कैंसर का रिस्क कई गुना बढ़ जाए। फॉर एग्जाम्पल, एक कॉमन प्रॉब्लम होती है कि ब्लड कैंसर में चेस्ट की रेडिएशन करनी पड़ती है और फीमेल बच्चों में इस रेडिएशन की वजह से फ्यूचर में थोड़ा सा breast कैंसर का रिस्क बढ़ सकता है। तो बच्चों की रेडिएशन में फ्यूचर के रिस्क मिनिमाइज करने के लिए और रेडिएशन का डैमेज मिनिमाइज करने के लिए proton beam थेरेपी एक अच्छा थेरेपी है जो कि childhood कैंसर में बच्चों को ऑफर करना चाहिए। नंबर 2 फायदा proton beam थेरेपी का होता है brain के ट्यूमर्स में। तो दोस्तों, कई बार क्या होता है कि brain में कुछ ट्यूमर्स होते हैं जिनका सर्जरी नहीं किया जा सकता और उनको हमको रेडिएशन से डिस्ट्रॉय करना पड़ता है। पर brain एक बहुत ही डेलिकेट स्ट्रक्चर है। brain में एक एक सेंटीमीटर के एरिया में भी इतने वाइटल ऑर्गन्स पैक्ड है कि किसी को भी डैमेज होने से आदमी की लाइफ का परमानेंट चेंज हो सकता है। इसलिए हालांकि कन्वेंशनल रेडिएशन भी brain के लिए आज की एरा में काफी सेफ है, proton beam थेरेपी से आप ट्यूमर्स को बहुत अच्छी प्रिसीजन से टारगेट कर सकते हैं, उनको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, at the same time normal brain को डैमेज मिनिमाइज कर सकते हैं। तो brain और स्पाइनल कॉर्ड के ट्यूमर्स के लिए proton beam थेरेपी एक बहुत ही इफेक्टिव थेरेपी है।
Number 3, tumour close to vital organs. तो दोस्तों मान लो कोई ट्यूमर है जो हार्ट से चिपका हुआ है या कोई क्रिटिकल वाइटल ऑर्गन से चिपका हुआ है या liver के एक क्रिटिकल पार्ट में लोकेटेड है, तो इस तरह के ट्यूमर्स के लिए proton beam थेरेपी बहुत अच्छी थेरेपी है। अगेन इसका रीजन यही है कि proton beam थेरेपी में सराउंडिंग ऑर्गन्स का डैमेज मिनिमाइज होता है, तो आप सिर्फ ट्यूमर को रेडिएट कर सकते हो बिना हार्ट को डैमेज करे, या सिर्फ liver को रेडिएट के liver के ट्यूमर को रेडिएट कर सकते हो बिना liver को डैमेज करे, या सिर्फ ब्लड वेसल के पास वाले एरिया को रेडिएट कर सकते हो बिना ब्लड वेसल को परफोरेट करे या डैमेज करे। तो proton beam therapy vital organ के क्लोज ट्यूमर को ट्रीट करने का बहुत ही अच्छा तरीका है। और last इंपॉर्टेंट चीज है इसमें प्रोटोन थेरेपी का यूज होता है, उसको बोलते हैं री रेडिएशन। तो दोस्तों सपोज मेरे को माउथ का कैंसर होता है जिसके लिए मैं अपने माउथ का रेडिएशन कराता हूँ और कैंसर ठीक हो जाता है, और सपोज 1 या 1.5 साल बाद मेरे को सेम लोकेशन पे एक और ट्यूमर हो जाता है, इसको रेडिएट करने की जरूरत है। तो प्रॉब्लम क्या है कि बॉडी के हर ऑर्गन का एक टोटल लाइफ टाइम डोज है, जितना रेडिएशन का डोज वो पर्टिकुलर ऑर्गन टॉलरेट कर सकता है। और प्रॉब्लम क्या है कि यदि पिछली बार मुझे काफी डोज रेडिएशन का मिल चुका है तो फिर से उसी साइड को रेडिएट करने से आसपास के ऑर्गन्स को परमानेंटली डैमेज होने का रिस्क होता है। तो ऐसे सिनेरियो में प्रोटोन beam थेरेपी को अगर हम यूज करेंगे तो अगेन because वो सिर्फ ट्यूमर को रेडिएट करेगा और आसपास के ऑर्गन्स को रेडिएशन एक्सपोजर मिनिमाइज करेगा, इसलिए प्रोटोन beam थेरेपी से हम सेलेक्टिवली बीमारी को खत्म कर सकते हैं और आसपास के ऑर्गन में साइड इफेक्ट्स और डैमेज को मिनिमाइज कर सकते हैं। तो ये मेन 4 एरियाज है जहां पे हम प्रोटोन beam थेरेपी पेशेंट्स को रिकमेंड करते हैं, और इन सिलेक्टेड पेशेंट्स में मैं मानता हूं कि थेरेपी का cost जस्टिफाइड है अगर पेशेंट अफोर्ड कर सके तो। तो last पे आते हैं प्रोटोन beam थेरेपी की अवेलेबिलिटी के लिए। तो दोस्तों प्रोटोन beam थेरेपी को सेटअप करने में और लगाने में बहुत टाइम और cost लगता है। एज ऑफ टुडे हमारी कंट्री में प्रोटोन beam थेरेपी सिर्फ एक ही जगह अवेलेबल है जो कि है chennai अपोलो हॉस्पिटल के अंदर। परंतु प्रोटोन beam थेरेपी एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कई हॉस्पिटल्स में धीरे धीरे सेटअप की जा रही है और एक्सपेक्टेशन ये है कि नेक्स्ट 2 इयर्स में टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल मुंबई और AIIMS new Delhi में भी ये टेक्नोलॉजी आ रही है। साथ ही दिल्ली के कुछ प्राइवेट हॉस्पिटल भी इस टेक्नोलॉजी को लाने की प्लानिंग कर रहे हैं। तो एक्सपेक्टेशन ये है कि नेक्स्ट 3 to 5 years में पेशेंट को काफी ऑप्शन मिल जाएगी जहां पे वो थेरेपी को पा सकता है। और एक्सपेक्टेशन ये है कि जैसे जैसे और सेंटर्स में थेरेपी आएगी और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी ये थेरेपी आएगी तो इस थेरेपी का cost काफी फॉल करेगा। बट एज ऑफ now ये थेरेपी एक ही जगह पे अवेलेबल है। तो कंक्लूजन के लिए दोस्तों, just to wind everything up, proton beam therapy एक बहुत ही अच्छी और मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, परंतु कई बार इसको ओवर प्रॉमिस किया जाता है और पेशेंट को लगता है कि कोई मैजिकल थेरेपी है जो हर चीज का इलाज कर सकती है। प्रैक्टिकली स्पीकिंग ये थेरेपी सिर्फ कुछ ही पेशेंट्स के लिए है, यानी कि बच्चों के लिए जिन पेशेंट को सेंसिटिव लोकेशन पर ट्यूमर है, जिन पेशेंट को brain ट्यूमर है या जिन पेशेंट में रेडिएशन फिर से की जाती है, इन ट्यूमर में इस थेरेपी का रोल बहुत वेल डिफाइंड है। जबकि बाकी थेरेपीज में अभी भी क्लियर नहीं है कि पेशेंट नॉर्मल रेडिएशन से 10 गुना खर्चा करके उसके बदले में क्या पा रहा है। और प्रैक्टिकली मेरे एक्सपीरियंस में हम बहुत कम पेशेंट ऐसे हैं जिनको हम प्रोटोन beam थेरेपी के लिए भेजते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हम आज का वीडियो समाप्त करते हैं। मुझे उम्मीद है आपको इस वीडियो से यूजफुल जानकारी मिली हो, इस नई थेरेपी के बारे में आपको नई इन्फॉर्मेशन मिली हो। तो दोस्तों, यदि इसके बावजूद आपको कोई क्वेश्चन या डाउट है तो स्क्रीन पर डिस्प्लेड सोशल मीडिया लिंक्स या वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर से आप मुझे संपर्क कर सकते हैं और मैं कोशिश करूंगा आपके सवाल का आंसर आपको खुद जल्द से जल्द प्रोवाइड करूं। साथ ही यदि आपको कैंसर के टॉपिक में रुचि है तो आप हमारे वीडियो को जरूर शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल से जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, हमारा गोल ये है कि इंडिया के हर पेशेंट को वर्ल्ड की लेटेस्ट कैंसर टेक्नोलॉजी की इंफॉर्मेशन उनकी लैंग्वेज में मिले और हर पेशेंट को वो कैंसर का ट्रीटमेंट मिले जो उसको वर्ल्ड के बेस्ट इंस्टीट्यूशन में मिल सकता है। तो इसी मिशन में हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल से जरूर जुड़े और आपसे जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो में वेरी सून। Thank you.